गुड मॉर्निंग, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको सरसों की अच्छी पैदावार लेने के लिए कुछ ज़रूरी टिप्स बताती हूँ। सरसों की पहली सिंचाई कब करनी चाहिए और कौन सा इसमें खाद छिड़काव करना चाहिए, वही संपूर्ण जानकारी दे रही हूँ मैं। और इसके लिए हमने स्टार्ट टेन फिफ्टीन जो सीड्स है वो लिया है हमने और इसको लगभग पच्चीस दिन के करीब की हो चुकी है सरसों। तो जब भी आप सरसों की सिंचाई करो, वो पच्चीस से पैंतीस दिन के बीच ये होनी चाहिए। और यदि आपकी मिट्टी है जो बलुई मिट्टी है, जो जल्दी सूख जाती है, ऐसी मिट्टी है तो आपकी सरसों में आप दस से पंद्रह दिन के अंदर भी इसकी सिंचाई कर सकते हो पहली सिंचाई। लेकिन जहाँ तक हो सके आपको देरी से करनी चाहिए। जैसे आपके प्लांट सूखने लग गए हैं, मुरझा रहे हैं, शुरू में जब ये उगना स्टार्ट हुई थी उस टाइम अच्छी ग्रोथ थी और अब आपके प्लांट मुरझा रहे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप तीस दिन का वेट करो। आप इसकी जब प्लांट सूखने लग जाए तो इसकी दस दिन पे भी सिंचाई कर सकते हो। और जहाँ जो मिट्टी चिकनी होती है और उस जहाँ बिजाई करते हैं उस टाइम यदि वो चिकनी मिट्टी गीली है और उसमें आपने सरसों ग्रो कर दी है तो वो जल्दी सूख जाएगी और आपका प्लांट है जल्दी मुरझाने लग जाएगा। तो जहाँ तक हो सके आप बिजाई करो उस टाइम आपकी मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए, जिससे आपके प्लांट प्लांट की ग्रोथ अच्छी रहेगी और पौधों में काफ़ी दिनों तक ये सिंचाई की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये हमारे लगभग तीस दिन के करीब, पच्चीस तीस दिन के करीब की फ़सल हो चुकी है और अभी हम इसमें सिंचाई, पहली सिंचाई कर रहे हैं। तो इसके अंदर पहली सिंचाई करो आप, उस टाइम आपको चाहिए ये जैसे डीएपी है, सिंगल सुपर फास्फेट है या सल्फ़र, पोटास, या आप कोई सी भी खाद छिड़क सकते हो। जब आप सिंचाई, जब पहली सिंचाई करो उस टाइम, जब आपने फ़सल को ग्रो किया था, बिजाई की थी फ़सल की, उस टाइम यदि आपने किसी कारणवश इसमें खाद डालना भूल गए थे या डाला नहीं था, तब ये छिड़क सकते हो आप। और जिस टाइम आप बिजाई करो उस टाइम डीएपी है, सिंगल सुपर फास्फेट है या सल्फ़र है, पोटास है, ये लेकर ही इसके अंदर बिजाई करनी चाहिए खेत में। तो यदि आपने किसी कारणवश उस टाइम नहीं डाला है ये सब फर्टिलाइज़र में से कोई सा भी, तो आप जब पहली सिंचाई करो उस टाइम छिड़काव कर सकते हैं इसका। डीएपी का भी छिड़काव कर सकते हो, सिंगल सुपर फास्फेट का भी कर सकते हो, सल्फ़र का भी कर सकते हो, पोटास का भी कर सकते हो और उसके बाद आप सिंचाई कर सकते हो। तो जितना पहले इसकी जो ग्रोथ होती, पहले जब बिजाई करी उस टाइम डालते उस टाइम की, तो वो अब अब डाल दोगे तो भी उतनी इसकी ग्रोथ बढ़ जाएगी। और यदि आपने उस टाइम बिजाई करते टाइम ये सब डाल दिया था तो पहली सिंचाई हो उस टाइम आप यूरिया और जिंक डाल सकते हो, जिंक ट्वेंटी वन जो आती है मार्केट में वो लेकर। जैसे मैं एक एकड़ के हिसाब से बता रही हूँ, यदि आपने एक एकड़ के अंदर सरसों ग्रो कर रखी है तो उसमें पचास के जी ले लेना चाहिए यूरिया और जिंक ले लेनी चाहिए पंद्रह के जी और मिक्स करके और इसको आप इस तरह से छिड़काव कर सकते हो। देखिए मैं हमारे खेत में इसका छिड़काव कर रही हूँ यूरिया और जिंक मिक्स करके। तो लगभग हमारे तो एक बीघा के करीब ही है। तो इसके अंदर हमने लिया है सात के जी के करीब ये यूरिया खाद है और दो के जी के करीब जिंक है। इन दोनों को मिक्स करके पूरे खेत में छिड़क दिया है और अब इसके अंदर पानी चला रहे हैं। जब ये छिड़कने के बाद पानी चलाओ तो लगभग आधे घंटा एक घंटा ही चलाना, क्योंकि ज़्यादा पानी चलाने से ये ज़्यादा नीचे मिट्टी में चला जाएगा और पौधे की ग्रोथ कम बढ़ पाएगी। और ये छिड़काव कर दोगे तो ये देखिए सरसों कितनी जल्दी ग्रोथ बढ़ती है, इसके फ्लावर आना स्टार्ट हो गया है। और जब पहली सिंचाई हो जाए उसके बाद पाँच दिन बाद है आप N P K nineteen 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 या एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी कोई सा भी एक लेकर लिक्विड फॉर्म में आता है, बढ़िया क्वालिटी का आप मार्केट से लेके और इसका स्प्रे कर देना चाहिए, जिससे सरसों की ग्रोथ अच्छी बढ़ जाती है और जो फुटान होता है वो भी अच्छा होता है, फ्लावरिंग भी अच्छी होती है इसे। आप चाहो तो इसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कोई भी मिक्स कर सकते हो बढ़िया क्वालिटी का लेकर, जिससे इनके फ्लावरिंग अच्छी होगी और इनका तना भी मजबूत हो जाएगा। जिससे इनके फलियाँ आएंगी तो तना मजबूत होगा तो ये प्लांट जो गिर जाते हैं मिट्टी के ऊपर तो वो गिरेंगे नहीं, वो अपने वजन को खुद सह पाएंगे। तो आप इस तरह से जब ग्रो करो उससे लेकर पहली सिंचाई करो उस टाइम तक का ये पूरा प्रोसेस कर लोगे तो अच्छी खासी पैदावार ले सकते हो। जितनी आप पहले पैदा पैदावार ले रहे थे उसकी दुगुनी आप इससे मुनाफा ले सकते हो इस तरह से प्लांट का, क्योंकि ये सब फर्टिलाइज़र इसमें आप छिड़काव कर दोगे या बुआई के समय डाल दोगे तो आपके जो प्लांट हैं दुगनी ग्रोथ करेंगे पहले के बजाय। और जब प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी तो जाहिर सी बात है कि इसकी जो फसल होगी वो भी अच्छी होगी, पैदावार होगी वो भी अच्छी होगी। ये देखिए इसके काफ़ी मधुमक्खियाँ आ रखी है हमारी इस फसल के ऊपर। ये जो फल हैं, फूल हैं, इनका रस सोख कर ले जाती हैं और इसका शहद बनाती हैं। बहुत ज़्यादा संख्या में है मधुमक्खियाँ। इसका छत्ता है यहाँ पास में, तो वहाँ से उड़ कर आती हैं और यहाँ से रस सोख कर और ले जाती हैं और फिर इसका शहद बनाती हैं।
तो आप इस, अब जब ये आप की जो बिजाई करते हो, उस टाइम यदि छिड़क कर करो किया आपने ये सरसों तो और इस तरह से आपकी गहरी दिख रही है कि प्लांट के स्पेस कम है तो उसमें से आपको कुछ पौधों को उखाड़ लेना चाहिए। जब आप इसको देखते हो हरी भरी को तो ये प्लांट देखकर जी खुश हो जाता है कि बहुत अच्छी फ़सल है। लेकिन ये जब इतनी गहरी रहती है तो इसकी पैदावार अच्छी नहीं हो पाती है, पाला है वो इसके अंदर जम जाता है, हवा नहीं लग पाती है और जो सरसों की फ़सल है सड़ जाती है। तो आपको चाहिए कि जहाँ भी गहरी सरसों दिखाई दे वहाँ से सरसों को निकाल देना चाहिए, उखाड़ देना चाहिए। क्योंकि लगभग एक प्लांट से दूसरे प्लांट की एक फीट की दूरी होगी तो अच्छी पैदावार होगी, इसमें हवा अच्छे से पास हो सकेगी प्लांट के आसपास तो इनकी अच्छी ग्रोथ रहेगी प्लांट की। नहीं, इसमें ओस जमा होकर, पाला गिरकर और ये पौधे सड़ जाएँगे और फिर मिट्टी पे पसर जाएँगे ये प्लांट तो अच्छी पैदावार नहीं ले पाओगे आप। तो इस फ़सल को ज़्यादा गहरी देकर खुश नहीं होना चाहिए। कैसे भी करके इनके प्लांट जो ज़्यादा हैं, उनको उखाड़ लेना चाहिए। ये है उखाड़ कर पशुओं का हरा चारा बनाकर पशुओं को खिलाया जा सकता है। तो गहरी सरसों में से कुछ प्लांट उखाड़ोगे तो आपको डबल बेनिफिट होगा। आपकी फ़सल है वो भी अच्छी बढ़ जाएगी, अच्छी बढ़वार होगी उसकी और जो उखाड़ोगे वो प्लांट आपके पशुओं के चारे में काम आ जाएँगे। तो इससे डबल बेनिफिट होगा। और यदि आप इस तरह से गहरी सरसों रख लोगे तो आपका नुकसान होगा। इसलिए इस तरह से इसको उखाड़ कर कम कर लेना चाहिए। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड।